हाय फ्रेंड्स, Shraddha Kapoor को लेकर इस समय bollywood गलियारों से एक चौंका देने वाली खबर आ रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये माना जा रहा था जहां आलिया भट्ट और रणबीर कपूर अपने रिश्ते को शादी का रूप देने वाले हैं, वहीं Shraddha Kapoor भी अपने boyfriend Rohan Shrestha से शादी करने वाली थी, पर अब खबर आ रही है कि दोनों का breakup हो गया है। रोहन और श्रद्धा पिछले चार सालों से relationship में थे। रोहन श्रद्धा की फैमिली से भी काफ़ी क्लोज थे। अभी पिछले दिनों ही रोहन ने श्रद्धा का एक ब्यूटीफुल ब्राइडल फोटोशूट भी किया था। दोनों का relationship काफ़ी अच्छा चल रहा था, पर फिर अचानक दोनों के रास्ते अलग-अलग हो गए। रिपोर्ट्स की माने तो अभी कुछ ही समय पहले श्रद्धा ने अपना जन्मदिन गोवा में मनाया था, पर रोहन वहां पर नहीं थे। हालांकि कहा जा रहा है कि रोहन उस समय फ्री थे, फिर भी वो श्रद्धा को उसके जन्मदिन के लिए ज्वाइन नहीं कर पाए। दोनों लंबे अरसे से इस relationship में थे और अब अचानक इस relationship के टूट जाने से रोहन को बहुत गहरा सदमा लगा है। उन्होंने खुद को घर में बंद कर लिया है। रिपोर्ट्स में ये भी बताया जा रहा है कि श्रद्धा भी इस relationship के टूटने से काफ़ी दुखी हैं और इसी वजह से उन्होंने खुद को काम में काफ़ी ज़्यादा बिजी कर लिया है। श्रद्धा इन दिनों रणबीर कपूर के साथ एक फिल्म की शूटिंग कर रही हैं, जिसका टाइटल अभी तक सामने नहीं आया है। हालांकि दोनों इस रिश्ते के टूटने से बहुत ज़्यादा दुखी हैं, पर श्रद्धा और रोहन ने अभी तक किसी को वजह नहीं बताई है कि ये रिश्ता आखिरकार टूटा तो क्यों टूटा। Shraddha Kapoor के फैंस भी इस न्यूज़ से काफ़ी दुखी हैं।